इस वीडियो में हम import export समझेंगे JavaScript में। तो JavaScript में अभी import और export काफ़ी चेंज हो चुका है, पहले हम अलग तरह से करते थे। ये import export काफ़ी कुछ वैसा सा हो चुका है जो TypeScript से इंस्पायर्ड है। तो सबसे पहले आपको नीडेड होगा कि जब भी आप स्क्रिप्ट में जो ये नया वाला अगर आपको import export का सिंटैक्स यूज़ करना है तो आपको स्क्रिप्ट टैग में यहाँ पे टाइप एट्रीब्यूट में मॉड्यूल डालना पड़ेगा। अभी तक ये बाय डिफॉल्ट स्क्रिप्ट में ऐड नहीं हुआ है, जब आप मॉड्यूल यूज़ करते हो तभी ये चीज़ें चलती है, वरना कंसोल में आप देखोगे तो एरर आ जाएगा जब भी आप import export यूज़ करोगे। तो सबसे पहले export करना ज़रूरी है। तो मैं एक लाइब्रेरी बनाता हूँ, मान लो ऐप जे एस। इसमें मैंने दो कांस्टेंट हैं, एक फंक्शन है, तीनों को export कर दिया। तो यहाँ पे मैंने ए बी सम ऐसा कुछ लिखा है। जो आप ये छोटा सा export देख रहे हो, लास्ट में export कीवर्ड इंपॉर्टेंट है, उसके बाद में जो आप देख रहे हो वो एक तरह से ऑब्जेक्ट का शॉर्ट हैंड है। अगर आप ऑब्जेक्ट शॉर्ट हैंड समझते हैं तो मतलब A colon A B colon B वैसा सा ही ये एक्ट करेगा। तो इससे अपने आप एक ऑब्जेक्ट बन गया जो आप export करना चाहते हैं। अब इसको import भी करना होगा। तो ये जो चीज़ है इसको import करने के लिए भी ऐसा सा ही सिंटैक्स है। आप लिखोगे import फिर एक ऑब्जेक्ट। अब जो ये ऑब्जेक्ट है ये एक्चुअली डीस्ट्रक्चरिंग ऑफ ऑब्जेक्ट है, तो उसमें आप हमारा दूसरा वीडियो देख सकते हो क्या डिस्ट्रक्चरिंग होता है। यहाँ पे मैच करेगा नेम जो आपने वहां से export किए हैं। तो आप कुछ भी सीक्वेंस नहीं, मतलब सीक्वेंस तो चाहे कुछ भी लिखें लेकिन कुछ भी नहीं लिख सकते। अगर आप ए लिखोगे, बी लिखोगे, सम लिखोगे तो उसी नाम की प्रॉपर्टी जो export हुई थी वो आ जाएगी। आगे हमने फ्रॉम लिखा है और फिर जो भी आपकी फाइल की लोकेशन है, तो क्योंकि वो सेम फोल्डर में मैंने रखी थी यहाँ पे, तो डॉट स्लैश ऐप जे एस रख दिया। तो अब आप देख रहे हो नीचे कंसोल लॉग में मैंने सम में ए बी दोनों तीनों ही जो वेरिएबल्स हैं वो दूसरी फाइल से आए हुए हैं। तो बेसिकली मेरी इंडेक्स जे एस फाइल है। अगर आप ध्यान से देखो तो इनिशियली मैंने इंडेक्स जे एस ही स्क्रिप्ट में लिखी थी। तो आपको स्क्रिप्ट में वो फाइल लिखने की ज़रूरत नहीं है जिससे export आप कर रहे हो, तो लाइब्रेरी की तरह एक्ट कर सकती है। जो आपको एग्जीक्यूट करनी है वही आपने लिखी है। अब इसको कोड से समझ लेते हैं। इस कोड एग्जाम्पल में मैंने ऐप जे एस एक फाइल ली है जो यहाँ कनेक्टेड है, टाइप उसका मॉड्यूल है और एक लाइब्रेरी जे एस है। तो लाइब्रेरी जे एस में हम कुछ फंक्शन बनाएंगे, जैसे से मैं एक फंक्शन बनाता हूँ और ये सिंपल सा एक कंसोल लॉग हाई रिटर्न कर रहा है। इसको मैं export default कर सकता हूँ। export default से जो भी आप import करोगे वही एक चीज़ रिटर्न होगी। तो इसको डायरेक्टली हम यहाँ import कर सकते हैं। जनरली import टॉप स्टेटमेंट होना चाहिए। तो import में मैं लिखूंगा स्पीक, इसका नाम बदल भी मैं सकता हूँ। तो यहाँ पे डायरेक्टली उस फाइल की जो भी लोकेशन है डॉट जे एस, उस तरह से मैं इसको पुट कर देता हूँ क्योंकि वो सेम फोल्डर में है। स्पीक को जब मैं रन करूँगा तो कंसोल में हम देखेंगे तो यहाँ पे हाई आ जाता है। तो यहाँ पे टाइप मॉड्यूल लिखना काफ़ी ज़रूरी है। अगर आप ये भूल जाते हो तो इस तरह से एरर आ सकता है कि आप import यूज़ नहीं कर सकते। तो export default में तो क्या हुआ कि आपका नेम बदला भी जा सकता है। तो से था, स्पीक बन गया और उसके बहुत सिंपल से import स्टेटमेंट से आप कर सकते हो। तो यहाँ नाम देना ज़रूरी भी नहीं है से की जगह। अब इसकी लिमिटेशन वही है कि एक से ज़्यादा चीज़ें अगर आप देना चाहते हो तो आप नहीं पुट कर सकते।
तो जैसे मैं फ़ंक्शन में से और टॉक दो अलग अलग फ़ंक्शन पुट कर रहा हूँ, दोनों अलग अलग मैसेज रिटर्न करते हैं। तो इसको मैं एक साथ एक्सपोर्ट कर सकता हूँ। वैसे ऊपर यहाँ पे भी एक्सपोर्ट करके मैं डायरेक्टली कर सकता हूँ, तो वो भी एक तरीका है, जनरली लोग प्रेफर नहीं करते उसको। तो यहाँ पे आपको डीस्ट्रक्चरिंग यूज़ करनी होगी और वो दोनों चीज़ें, तो डायरेक्टली यूँ से करोगे तो ये नहीं चलेगा, क्योंकि उसमें से कोई एक डिफ़ॉल्ट चीज़ तो चल नहीं रही है, तो डिफ़ॉल्ट मिसिंग है, तो आपको इस तरह से डिस्ट्रक्चर्ड वे में पुट करना पड़ेगा। तो दोनों आप पुट कर सकते हो, से टॉक, ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं है, नाम एकदम मैच होना चाहिए। तो ये से और टॉक दोनों आपके वर्क करेंगे। बट जनरली ये एक्सपोर्ट यहाँ पे नहीं लगाते, हम लास्ट में लिखते हैं ताकि क्लियर रहे कि क्या क्या एक्सपोर्ट हुआ था इस फाइल से। तो यहाँ पे मैं सीधे से और टॉक लिखूंगा। तो ब्रैकेट्स आपको ध्यान देने होंगे, ये ब्रैकेट्स यूज़ नहीं होंगे, यहाँ पे आपको ऑब्जेक्ट की तरह इसको पुट करना होगा। तो शॉर्ट हैंड है ऑब्जेक्ट का, तो से और टॉक इस तरह से आप पुट कर दो। इस तरह से ऑब्जेक्ट शॉर्ट हैंड आप समझते होगे कि जैसे से है वो से के बराबर है और टॉक टॉक के बराबर है, उसी को ऑब्जेक्ट शॉर्ट हैंड में हम ऐसे लिखते हैं। तो अब भी ये सेम चीज़ वैसे ही चलेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरह से जनरली हम एक्सपोर्ट करते हैं। अब एक और चीज़ है, सपोज़ आपके पास एक फंक्शन टॉक इसी चीज़ में आप बनाना चाहते हो, जो आप फाइल है उसमें ऑलरेडी आपके पास फंक्शन टॉक है, तो दिक्कत क्या होगी कि अब वो दोनों कह देंगे कि ये कांस्टेंट पहले से डिक्लेयर्ड है, तो इसको आप एज कर सकते हो, टॉक एज टी, जो आपने इंपोर्ट किया है उसको एज टी आप इंपोर्ट करते हो। तो अब टॉक इंपोर्टेड को आप टी बोलोगे और जो इस फाइल में है उसको आप टॉक, तो ऐसे आप एलियस लगा सकते हो। ये एलियस आप एक्सपोर्ट में भी लगा सकते हो, तो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ इंपोर्ट में ही लगाए, यहाँ पे भी मैं एज टी इसको इस तरह से एलियस पुट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे टी इंपोर्ट किया। इंपोर्ट में तो जनरली लगाना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता नहीं, एक्सपोर्ट करते वक्त आपको पता नहीं कहाँ कहाँ यूज़ होगा, तो इंपोर्ट में ज़्यादातर ये देखा जाता है। ऐसे ही आप री एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, तो एक्सपोर्ट आपको उस फाइल में आपने इंपोर्ट किया है उसको री एक्सपोर्ट भी आप कर सकते हो, पर इसका यूज़ केस बहुत रेयरली आपके पास होगा।
तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।